नमस्कार दोस्तों, स्वागत है Shomu's Biology की और एक हेल्थ रिलेटेड video में। और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Coronary bypass surgery या फिर bypass surgery के बारे में। तो हम जब कहें bypass surgery और Coronary bypass surgery, तो ये क्या है, bypass surgery क्या है, bypass surgery कब किया जाता है, क्यों क्या किया जाता है, और bypass surgery करने में क्या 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 दिक्कतें आते हैं, क्या क्या कॉम्प्लिकेशंस आते हैं, उसको कैसे हैंडल करना है, और इस सारे क्वेश्चन का जवाब इस वीडियो में आपको मिलेगा। तो चलिए इस वीडियो को अंत तक देखिए ये सारे क्वेश्चंस का आंसर मिलने के लिए। तो पहली क्वेश्चन है, what is bypass surgery? Bypass surgery क्या है? इसका अलग अलग नाम है, Coronary bypass surgery, ठीक है, और, और एक स्मॉल फॉर्म से बुलाया जाता है CABG surgery, C A B G, coronary artery bypass grafting, इस नाम से भी इसे पुकारा जाता है। तो ये कैबेज सर्जरी और Coronary bypass surgery होता क्या है? पहले तो कोरोनरी सर्जरी और Coronary bypass surgery के जानने से पहले आप जानिए कि कोरोनरी आर्टरी और कोरोनरी सर्कुलेशन सिस्टम क्या होता है। देखिए, ब्लड का रोल क्या है हमारे बॉडी में। ब्लड का रोल है कि ब्लड बॉडी के हर एक हिस्से में ऑक्सीजन और जो खाना हम खाते हैं उसका जो एकदम ब्रेकडाउन कंपोनेंट है उसको पहुंचाता है, और हर एक सेल को चाहिए ये खाना और ऑक्सीजन बच और जीवित रहने के लिए, राइट। तो अभी ये ब्लड अकेले तो इतना पूरा के पूरा बॉडी में हर एक कोने में नहीं पहुंच पाएगा, कितना उसके लिए प्रेशर चाहिए, फ्लो चाहिए, और फ्लो बनाने के लिए हमें एक डिवाइस चाहिए जो फ्लो बनाता है, और वो है हमारा हार्ट, एक पंप मशीन जो ब्लड को पंप करता है और बॉडी के हर एक हिस्से में पहुंचाता है। जो जो हिस्से में बॉडी के डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है, मतलब कि ऑक्सीजन के बिना जो ब्लड है उसको लाता है हार्ट और फिर से लंग्स में भेजता है, लंग्स में उस ब्लड को ऑक्सीजन के साथ जोड़ता है और फिर उस ऑक्सीजनेटेड ब्लड को बॉडी के हर कोने में पहुंचाता है। तो ये हार्ट का काम होता है, पंपिंग का काम होता है, राइट, एज ए पंप काम करता है। अभी हार्ट तो खुद बॉडी से अलग नहीं है, क्योंकि हार्ट भी बॉडी का एक हिस्सा है, हार्ट भी बॉडी की सेल से ही बना हुआ है। तो हार्ट का जो सेल्स है, खुद का सेल है, खुद की कोशिका है, उसमें भी ब्लड सप्लाई चाहिए। तो ये जो खुद का ब्लड सप्लाई है हार्ट का, इसको हम कोरोनरी ब्लड सप्लाई और कोरोनरी सर्कुलेशन सिस्टम कहते हैं, ठीक है। अभी ये जो कोरोनरी सर्कुलेशन सिस्टम है, इस पिक्चर में आप, ये जो मॉडल में यहाँ पे दिखा रहा हूं, इसमें आपको ये पिक्चर क्लियर आएगा। देखिए यहां पर आप देख सकते हो कि ये है ब्लड सप्लाई। जो आप ब्लड सप्लाई यहां पर देख पा रहे हो, ये रेड कलर और ब्लू कलर दोनों कलर से है। यहां पर रेड कलर का है आर्टरी, ब्लू कलर का है वेन, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा स्ट्रक्चर, ये स्ट्रक्चर रहता है, ये ब्लड सप्लाई हार्ट को पूरा चारों तरफ से कवर करके रखता है। सिर्फ चारों तरफ से ही नहीं, अंदर भी, अंदर तक ये ब्लड सप्लाई है, कोरोनरी ब्लड सप्लाई है। तो अभी किसी भी प्रकार का क्लॉट या फिर ब्लॉकेज अगर इस कोरोनरी आर्टरी में आता है, मतलब कोरोनरी आर्टरी मतलब जहां पे फ्रेश ब्लड और ऑक्सीजन युक्त ब्लड ट्रेवल करता है, वहां पे अगर कोई क्लॉट आता है तो ये ब्लड सप्लाई हार्ट के उस जगह पर नहीं पहुंचेगा जहां पर वो Coronary आर्टरी, जो पर्टिकुलर आर्टरी में क्लॉग है वो किस जगह पर पहुंचाता था, वहां पर ब्लड नहीं पहुंचेगा अगर उस Coronary आर्टरी में कोई क्लॉग है। तो इसके वजह से क्या होगा, उस जगह का जो हार्ट का टिश्यू है वो ठीक से काम नहीं करेगा, और अगर हार्ट का टिश्यू ठीक से काम नहीं करेगा तो हार्ट जो है बीट नहीं करेगा ठीक से, ठीक है, जिसको हम कहते हैं इरेगुलर बीटिंग ऑफ हार्ट और एरिथमिया, एरिथमिया हो सकता है। और अगर उस जगह में हार्ट टिश्यू में ब्लड नहीं पहुंचा, ऑक्सीजन नहीं पहुंचा, खाना नहीं पहुंचा, तो वो सेल्स जो है मर जाएंगे। उसके वजह से क्या होगा, हार्ट अरेस्ट होगा, हार्ट को बीट करना बंद हो जाएगा और फाइनली हार्ट फेलियर हो जाएगा और इंसान का डेथ हो जाएगा। तो इतना सारा कॉम्प्लिकेशंस एसोसिएटेड है कोरोनरी ब्लॉकेज के वजह से। तो ये जब भी कोरोनरी ब्लॉकेज होता है, इसको ठीक करने के लिए हमारे पास कुछ रास्ता है। मेडिसिनल तो कोई रास्ता नहीं है, कुछ मेडिसिन से हम इसको ठीक नहीं कर सकते क्योंकि स्ट्रक्चरल प्रॉब्लम है, ये एक मैकेनिकल यूनिट है और मैकेनिकल यूनिट का प्रॉब्लम जो है मैकेनिकली ठीक करना है, मतलब सर्जरी से ठीक करना है। तो एक सर्जरी है जिसको हम इसको, ये जो क्लॉट किए हुआ और क्लॉट हुए जो आर्टरी है इसको हम इन्फ्लेट कर सकते हैं, थोड़ा क्लॉट को हटा सकते हैं, इसको हम कहते हैं coronary angioplasty. Coronary angioplasty simple angioplasty एक टेक्निक है जहां पर हम बैलून जैसा स्ट्रक्चर यूज करके उसको इन्फ्लेट करते हैं। उसके बाद एक स्टेंट, मेटल स्टेंट, एक, एक नलका जैसा स्ट्रक्चर बहुत थिन अंदर डाल देते हैं Coronary आर्टरी के अंदर, ताकि वो फिर से क्लॉग ना हो जाए। बस अगर इससे काम चल जाता है तो अच्छा है, क्योंकि ये सर्जरी उतना कॉम्प्लेक्स नहीं है, इसका खर्चा भी कम आता है, बहुत सारे हॉस्पिटल्स में अवेलेबल है, तो इससे अगर कम चल जाए तो अच्छा है। मगर अगर किसी को कोरोनरी एंजियोप्लास्टी से भी जो कंडीशन है वो ठीक नहीं होता है तो क्या किया जाता है, कोरोनरी बाईपास। मतलब देखो एंजियोप्लास्टी एक ऐसा होता है, अगर रोड जैम है तो आप क्या करोगे, पहले गाड़ी से उतरोगे, जाओगे, देखोगे, पूछोगे क्यों जैम है भाई, किसी वजह से जैम है, सब मिलकर कोशिश करेंगे जैम को ठीक करने को, धीरे धीरे जो है मूवमेंट स्टार्ट करने को। ये प्रोसेस होता है एंजियोप्लास्टी। और अगर आप देखोगे कि ना सामने ऐसा एक जैम है, एक, एक बहुत बड़ा एक ट्रक है जो बेकार पड़ा है, मतलब वो चल नहीं पाएगा और ऐसे जगह पर वो खड़ा हुआ है कि उसको कोई शिफ्ट नहीं कर सकता, राइट। तो ऐसा अगर सिचुएशन हो गया तो आप वहां पर अगर बैठे रहोगे कार के अंदर या फिर टू व्हीलर के अंदर, आप कभी भी उस जैम को क्रॉस करके नहीं निकल पाओगे। तब आप क्या सोचोगे, आप जीपीएस देखोगे और देखोगे कि नया रास्ता क्या है, बाईपास क्या है, जहां से आप फिर से आपके डेस्टिनेशन पे पहुंच सको। तो यहां पर प्रोसेस सिंपल है, अगर एंजियोप्लास्टी से काम चलता है तो ठीक है, अदरवाइज हमें एक बाईपास रास्ता देखना है, मतलब वो आर्टरी जो है उसमें से ब्लड फ्लो अब फ्यूचर में नहीं होगा, हम मान ले मान गए हैं, अब हमें एक्स्ट्रा एक रास्ता बनाना है बाहर से।
जो डेस्टिनेशन पर ही जाएगा, मगर हम बाहर से लेकर उसको अटैच कर देंगे, ऐसे सीव कर देंगे, टिक देंगे। तो वो जो ब्लड वेसल वो कहां से लेंगे हम? वो ब्लड वेसल आर्टिफिशियल नहीं है, वो ब्लड वेसल खुद की है हमारी। वो ब्लड वेसल हम हमारी बॉडी के चेस्ट के कुछ दूसरे लोकेशन से या फिर ज्यादातर टाइम पर लेग, पैर की लोकेशन से हम लेते हैं। पैर की लोकेशन से ऐसे ले लेते हैं, क्योंकि पैर के लोकेशन में जो है वो स्ट्रेच बहुत लंबा लंबा ऐसा स्ट्रक्चर लेते हैं ब्लड वेसल का, वहां से एक दो एक स्ट्रक्चर हम ले लेते हैं। ब्लड पैर में जाने में प्रॉब्लम नहीं होता, क्योंकि पैर में ऑटोमेटिकली देखो एक ग्रेविटी एक काम करता है ब्लड फ्लो होने में, तो ऑब्वियसली अगर एक हम वहां से छोटा एक पोर्शन ले लें तो उसमें प्रॉब्लम नहीं होगा बहुत ज्यादा, क्योंकि बाकी आर्टरी और वेन है जो ब्लड में सर्कुलेशन ठीक ठाक करेगा। तो वहां से वो एक ब्लड वेसल को हम लेकर उसको हम बाईपास करके जोड़ देते हैं, जो क्लॉग है उससे पहले और क्लॉग के बाद एक कनेक्शन बना के जोड़ देते हैं। बस क्लॉग के जगह ब्लड फ्लो नहीं होने की जरूरत है, ब्लड इससे फ्लो होगा, नया ब्लड जो वेसल है यहां से ब्लड फ्लो हो जाएगा, तो प्रॉब्लम जो है रिलीव हो जाएगा। हाँ, तो ये होता है सैवेज कैबेज पाथवे और coronary bypass surgery, coronary artery bypass grafting, CABG. ठीक है, अभी चलिए बात करते हैं कि ये कैबेज क्यों कहा किया जाता है। मैंने आपको कहा कि जब भी अगर बॉडी में आपका कोरोनरी आर्टरी में कोई क्लॉट आता है तो उसके वजह से होता है। अभी बात यह है कि कोरोनरी आर्टरी में क्लॉट क्यों आता है, ब्लड क्लॉटिंग क्यों होता है, इसका कुछ पैरामीटर्स है जिसके वजह से ये होता है। पहली बात तो ये क्लॉट किस चीज से बना हुआ होता है, ये डिपॉजिट होता है कोलेस्टेरॉल और फैट का। तो कोलेस्टेरॉल और फैट अगर ब्लड में बढ़ जाए तो ब्लड और ब्लड में कोलेस्ट्रॉल और फैट बढ़ जाने की वजह से वो जो ब्लड वेसल की दीवार है वहां पर डिपॉजिट होने लगता है। उसके साथ साथ कैल्शियम भी डिपॉजिट होता है। तो सब मिलकर कैल्शियम, कोलेस्टेरॉल और उसके साथ साथ यहां पर फैट जो है एक्सेस डिपॉजिट होकर वहां पर एक थिक स्ट्रक्चर बना देता है जहां से ब्लड मूव नहीं कर पाता। और उस वो थिक स्ट्रक्चर के वजह से क्या होता है, आर्टरी का जो एक फ्लेक्सिबिलिटी होता है, मतलब आर्टरी से ब्लड जाने के टाइम पे ये बढ़ता है घटता है, ऐसा डायमीटर होता है, वो फ्लेक्सिबिलिटी और इलास्टिसिटी होता है, वो इलास्टिसिटी भी घट जाता है। तो इसके वजह से क्या होता है, बहुत प्रेशर बन जाता है। और किसी को हाइपरटेंशन है, मतलब हाई ब्लड प्रेशर का प्रॉब्लम है, तो ब्लड प्रेशर ज्यादा होने की वजह से वो एक चांस रहता है कि वहां का जो ब्लड सप्लाई वो रप्चर हो जाए, क्रैक हो जाए, ये भी हो सकता है। तो क्या क्या रीजंस है ये होने के लिए? पहले तो आपका ब्लड कोलेस्ट्रॉल हाई होना, ब्लड ग्लूकोज हाई होना, आपका ओबेसिटी ज्यादा होना, एज 45 साल से ऊपर है इसके लिए, फैमिली हिस्ट्री है उसके लिए, और स्मोकिंग इसके लिए। तो ये सारे चीजें डायरेक्टली और इनडायरेक्टली लिंक्ड है आपकी ब्लड क्लॉटिंग के लिए, कोरोनरी आर्टरी क्लॉगेज के लिए।
तो ये अगर होता है तो आपको बाईपास करना पड़ सकता है। तो चलिए अब बात करते हैं coronary bypass surgery कैसे किया जाता है। मैंने आपको कहा कि इसके लिए एक सिंपल सा प्रोसेस, बोलने में इतना सिंपल है मगर करने में नहीं। ये प्रोसेस बहुत कॉमन प्रोसीजर है, ये बहुत बार होता है, बहुत बार हर साल होता है, मगर फिर भी प्रोसेस जो है ये इसके एसोसिएटेड कॉम्प्लिकेशंस रहते ही हैं। क्योंकि आप सोचिए ये प्रोसेस बोलने में कितना सिंपल है, हम पैर से एक ब्लड वेसल लेंगे तो वहां पर एक हमें इंसिशन करना पड़ेगा, वहां से ब्लड वेसल लेंगे, फिर ब्लड वेसल को यहाँ पर हम स्टिच करेंगे, ठीक है। तो बोलने में सिंपल है मगर काम करने में क्यों डिफिकल्टी है? पहले तो एक इंसिशन पैड में है या फिर चेस्ट के दूसरे ओर पर जहां से हम ब्लड वेसल ले रहे हैं। उसके बाद ये हार्ट है, सबसे बड़ी दिक्कत की बात होता है कि ये हार्ट है और हार्ट हर वक्त पंप करता है ब्लड को। हार्ट कभी भी अपना काम से छुटकारा नहीं पा सकता। अगर हार्ट छुटकारा पा गया तो आप चले गए, डेथ। तो इसके लिए हार्ट को हम, हमको हार्ट को स्टॉप करना है, क्योंकि अगर हार्ट ऐसे पंप करता रहेगा, एक मूवमेंट होगा एक चीज में, तो हम कैसे ऑपरेट करें, कैसे सर्जरी करेंगे? तो इसीलिए हार्ट को स्टॉप करना बहुत इंपॉर्टेंट है। और हार्ट को अगर स्टॉप करेंगे तो कैसे सर्वाइव करेंगे? एक नॉर्मली ये जो कैबेज सर्जरी होता है, coronary bypass surgery, इसका जो ड्यूरेशन होता है तीन से छह घंटे का ड्यूरेशन होता है, डिपेंडिंग अपॉन द कॉम्प्लेक्सिटी तीन से छह घंटे। तो तीन से छह घंटे के बीच अगर बॉडी में ब्लड सप्लाई ना हो तो बॉडी ऑटोमेटिकली डेथ हो जाएगा, राइट। तो इसके लिए क्या है, हमें अलग-अलग डिवाइसेस की इस्तेमाल करना पड़ सकता है, पड़ता है एक्चुअली। तो क्या होता है, सिंपली एक सर्जरी के बारे में मैं आपको बताता हूं। पहले तो सीडेटिव दिया जाता है और जनरल एनेस्थीसिया के अंदर ये सर्जरी परफॉर्म किया जाता है। ओके, जनरल एनेस्थीसिया हो गया और उसके साथ साथ यहाँ पर एक ओपनिंग होता है चेस्ट, यहाँ पर एग्जैक्टली इस पिक्चर में बहुत अच्छा दिखेगा मेरा जो टी शर्ट है, यहाँ पर आप देखो ये ब्लैक है और एक व्हाइट कलर का है, एक व्हाइट और ब्लैक, और इसके बीच में जो बॉर्डर आपको नजर आ रहा है, यहाँ पर ये जो स्ट्रक्चर है बॉर्डर का, ये स्ट्रक्चर में अगर आप खुद की बॉडी में भी देखो, यहाँ पर एक, एक ऐसा साउंड आपके पास शायद आया है, ये है स्टर्नम। ये स्टर्नम ऐसा एक थिन प्लेट जैसा बोन है, उसके साथ जो है रिब केज दोनों साइड अटैच होता है। तो रिब केज ऐसे अटैच हो रहा है स्टर्नम के साथ। हाँ, this is the sound of that sternum bone. तो इस बोन को काट करना है, पहले स्किन को कटना, काट करना है, फिर इसको, फिर इसके बाद बोन को ऐसे कट करने के बाद बोन को ऐसे रिट्रैक्टर से ऐसे ओपन करना है, ये ओपन हो जाएगा। इसको कहते हैं ओपन चेस्ट सर्जरी और open heart surgery, क्योंकि heart surgery के लिए हम चेस्ट कैविटी को ओपन कर रहे हैं। तो ये ओपन हो गया चेस्ट कैविटी, हार्ट बाहर आ गया, बाहर मतलब अंदर ही है मगर हम देख पा रहे हैं।
तो ये हार्ट को जब हम देख पा रहे हैं, इस साइड में है हार्ट यहाँ पर, तो हम इसको देख पा रहे हैं। अब देखने के साथ साथ हार्ट बीट हो रहा है। हार्ट को क्या करना है, बीटिंग को स्टॉप करना है। इसके लिए मेडिसिन दिया जाता है, इंट्रावेनस लाइन है, आईवी मेडिसिन दिया जाता है। धीरे धीरे हार्ट बीट जो स्लो होने लगता है। उसके साथ साथ एक मशीन जिसको हम कहते हैं हार्ट लंग मशीन, जो हार्ट और लंग्स दोनों की काम एक साथ करता है, ठीक है। हार्ट लंग मशीन को कनेक्ट किया जाता है बॉडी के साथ, ताकि हार्ट लंग मशीन जो है हार्ट की काम को करता रहे और हार्ट धीरे धीरे बंद हो जाए। तो अभी जब हार्ट धीरे धीरे बंद हो जाएगा, उसका काम करने के लिए हार्ट लंग मशीन मौजूद है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। वो ब्लड को सप्लाई दे रहा है, वो ऑक्सीजन को ऐड कर रहा है और फिर से ऑक्सीजनेटेड ब्लड को बॉडी में सप्लाई कर रहा है। तो हार्ट की काम यहाँ पर वो मशीन कर रहा है। तो अभी हार्ट हम स्टॉप कर सकते हैं, हार्ट स्टॉप हो गया। हार्ट जब स्टॉप हो गया फिर क्या होता है, धीरे धीरे हार्ट में ढूंढा, हम तो पहले ही से ही जानते हैं कि कहां पर किस Coronary आर्टरी में ये जो क्लॉट मौजूद है। कैसे जानते हैं? हम इमेजिंग टेक्निक का मदद मदद लेते हैं, जैसे कि एमआरआई। एमआरआई टेक्निक के बाद हमें पता चलता है कि कैसे ये जो आर्टरी और वेन हार्ट में है और कहां पे क्लॉग है। तो उस पर्टिकुलर आर्टरी को हम टैग करते हैं। कहीं कहीं तो एक क्लॉट होता है, कहीं किसी टाइम पे तीन चार पांच छह क्लॉट भी हो सकता है किसी इंसान में, एक आर्टरी में या फिर मल्टीपल आर्टरी में क्लॉग हो सकता है, राइट। तो सारे के सारे जो क्लॉट है वो हम देख लेते हैं एमआरआई से। देखने लेने के बाद ये ओटी होता है। तो ओटी में ओपन करने के बाद सर्जरी जब स्टार्ट होता है तब वो डिटेक्ट करके कहाँ पर क्लॉट है वहां पर हम डिटेक्ट कर लेते हैं, मार्किंग कर लेते हैं उस हिसाब से। फिर हम इंसिशन करते हैं। इंसिशन पैर में कर कर हम ब्लड वेसल ले सकते हैं, चेस्ट के दूसरे हिस्से से भी ले सकते हैं, लेकर वहां पर वो हम स्टिच कर देंगे। तो ये प्रोसेस तीन से छह घंटे लगेगा। और उसके बाद क्या होगा, हम एक ड्रेनेज पाइप लगा देते हैं यहाँ पर, क्योंकि बात ये देखो ये heart surgery हो गया, हार्ट में हम स्टिच डाले हैं, राइट। अब धीरे धीरे क्या होगा, हम धीरे धीरे जो है हार्ट हार्ट लंग मशीन को अलग कर देंगे बॉडी से और हार्ट को ऑन कर देंगे। हार्ट को जब भी हम ऑन कर देंगे ब्लड आता रहेगा और मेडिसिन के इफेक्ट फेड ऑफ हो जाएगा, हार्ट फिर से बीट करने लगेगा। हार्ट बीट करेगा मतलब वो पंप है, और मानो कि पंप में ही अगर छेद है तो वहां से तो ब्लड बहुत ज्यादा निकलेगा, तो ब्लड निकलता ही है। इसीलिए एक यहाँ पर चैनल बनाया जाता है और एक पाइप लगाया हुआ होता है जहां से ब्लड, एक्सेस ब्लड थोड़ा थोड़ा डिप करके बाहर आता है। और अगर बहुत ज्यादा ब्लड आ रहा है तो वहां पर हमें देखना पड़ता है उसको क्लॉट करने के लिए। वैसे भी ब्लड को यहाँ पर थिक बनाया जाता है ताकि ब्लड जो है ज्यादा बाहर ना आए। उसके साथ साथ मेडिसिन भी दिया जाता है, आईवी मेडिसिन चलता है कंटिन्यू, पर फिर भी मॉनिटर करने के लिए देखा जाता है, थोड़ा बहुत ब्लड तो आएगा ही, ब्लड अगर चाहिए तो उसको भी ब्लड रेडी रखते हैं, उसके साथ साथ ब्लड भी चार्ज करना पड़ सकता है। तो ये ये प्रोसेस है कंप्लीट हो जाएगा, यहाँ पे स्टिच हो जाएगा कंप्लीट, डन। और नॉर्मली क्या है देखो, हार्ट बीट कुछ टाइम पे तो नॉर्मली कर सकता है, डिपेंड करता है कितना एज है पर्सन का, क्या कॉम्प्लिकेशंस है। और कुछ टाइम कुछ टाइम पे ऐसा होता है कि कॉम्प्लिकेशन ज्यादा होता है, एज होता है, तो हार्ट नॉर्मली अगर ऐसा लगे सर्जन को ये हार्ट नॉर्मली खुद से बीट नहीं कर सकता, तो एक पेस मेकर चाहिए, तो पेस मेकर भी अंदर डाला जाता है।
पेसमेकर मैंडेटरी नहीं है, मगर पेसमेकर डाला पड़ सकता है, डालना पड़ सकता है अंदर। तो ये प्रोसेस हो गया, पेसमेकर हो गया और सब कुछ हो गया, ड्रिपिंग पाइप हो गया, सील कर दिया गया। अभी हो जाने के बाद पेशेंट को शिफ्ट किया जाता है आईसीयू में, और पेशेंट आईसीयू में दो से तीन दिन मौजूद रहेंगे, क्योंकि आईसीयू में बहुत सारे मशीन्स लगा हुआ होगा, उसके साथ साथ ऑक्सीजन ऐसा पाइप लगा हुआ होगा, क्योंकि रेस्पिरेशन करने के लिए भी उतना ताकत नहीं मिलता है, तो उसके लिए आईसीयू में रहना बहुत ज़रूरी है। दो से तीन दिन आईसीयू का स्टे होता है। आईसीयू में रहने के टाइम पर जब धीरे धीरे इंसान अच्छे से ब्रीथ कर पाएंगे तो धीरे धीरे वो पाइप जो है निकाल के ऑक्सीजन मास्क दिया जाता है, ठीक है। उसके बाद ये ड्रिपिंग धीरे धीरे बंद होगा, ऊंट धीरे धीरे हील होने लगेगा, तो धीरे धीरे फिर इस पाइप को बाहर निकाला जाता है और पेशेंट को आईसीयू से लेकर जनरल वार्ड में शिफ्ट किया जाता है, ठीक है। जनरल वार्ड में रहने के बाद पेशेंट पाँच सात दिन डिपेंडिंग अपॉन द कॉम्प्लेक्सिटी कितना दिन लगता है, हर एक का रिकवरी पीरियड टाइम अलग होता है, कितना बाईपास था, कितना bypass surgery करना पड़ा, इसके ऊपर डिपेंड करता है सब कुछ। तो देखने के बाद पाँच से दस दिन लग सकता है, कुछ कॉम्प्लिकेटेड केस में दो हफ्ते तक भी लग सकता है। तो उसके बाद ये डिस्चार्ज किया जाता है और घर जाने के बाद एक प्रॉपर केयर और रेस्ट चाहिए होता है, तकरीबन मिनिमम तीन हफ्ता, three to four weeks minimum, मैंने कहा रहा हूं थ्री फोर वीक्स से भी ज्यादा, मतलब जनरल टाइम पे छह सिक्स वीक्स चाहिए होता है। और प्रॉपरली हर कुछ ठीक होने में दो महीने लग ही जाता है, दो से ढाई महीने लग जाता है। प्रॉपर पहले जैसा एक जो बॉडी था वैसे फिल करने में दो महीने लग ही जाता है, दो से तीन महीने लग जाता है। तो ये होता है टोटल bypass surgery का सीक्वेंशियल स्टेप्स, ठीक है। तो चलिए हम तो बात कर लिए कि bypass surgery कैसे होता है, क्या क्या स्टेप्स है। अभी बात कर लेते हैं कि bypass surgery, coronary bypass surgery का साइड इफेक्ट्स क्या होता है, मतलब इसका कॉम्प्लिकेशंस क्या होता है। देखिए, अगर आपको डॉक्टर प्रिस्क्राइब मतलब सर्जरी के लिए कहा है bypass surgery का और वीडियो आप देख रहे हैं, या फिर आपकी पेरेंट्स का या फिर आपके रिश्तेदारों किसी का किसी का भी ये देखना है, तो आपको एक बात मैं क्लियरली बोल देता हूं। यहाँ पर बहुत सारे लोगों का ये कंप्लेन होता है सर्जरी के एक दो हफ्ते के बाद, ये यार मैं सर्जरी के बाद तो और भी बुरा हाल हो गया। आप सोचो एक बात, सर्जरी से पहले आपका क्या था? आपका बॉडी तो नॉर्मल था, कोई इंसिशन वगैरह कुछ नहीं था, कोई ड्रिपिंग वगैरह कुछ नहीं था, कोई कोई वुंड नहीं था बॉडी में। तो वहां पर सिंपल सा क्या था, एक blood clot है और वह उसी के लिए ब्लड फ्लो नहीं हो पा रहा है, हार्ट का जो रिदम, कुछ कुछ लोगों में अरिथमिया, ऑब्वियसली अरिथमिया है, कुछ प्रॉब्लम है, इसीलिए बाईपास हो, अदरवाइज तो एंजियोप्लास्टी से ही काम चल जाता, तो इसीलिए ये प्रॉब्लम होता था। तो आप क्या कर लेते, आप थोड़ा बहुत मतलब आप बातों बातों में फैटीग हो जाता था, आप इरिटेट हो जाते थे, आप बात करते करते गैस्पिंग आपका हो जाता था, तो आपका स्ट्रेंथ जो है ओवरऑल वो घट जाता था, ये प्रॉब्लम आपका होता था, राइट। तो ये एक प्रॉब्लम था आपका। तो अभी अगर आप आफ्टर सर्जरी क्या होगा, आपका एक इंसिशन हो गया स्टर्नम पर, ये रिब यहाँ पर जो बोन है यहाँ पर, उसके साथ इंसिशन लेग पर हो गया, ठीक है, उसके साथ साथ यहाँ पर एक ड्रिपिंग होल, तो बहुत सारे चीज आपके बॉडी में और हार्ट के अंदर एक स्टिचिंग है, हार्ट में एक स्टिचिंग हुआ है, तो ये सारे रीजन की वजह से क्या हो रहा है, आपके आपके बॉडी का जो हाल है वो बुरा है। और ऑब्वियसली ये मानता हूं, ये हंड्रेड परसेंट ट्रू है कि हाँ, एक सर्जरी के बाद बाईपास आपके हाल ज्यादा बुरा लगेगा सर्जरी से पहले से। ये नॉर्मल है, याद रखिएगा, ये नॉर्मल है, ये होता ही है, ये होना लाइक स्वाभाविक है। मगर क्या होगा, एक दो हफ्ते के बाद, दस पंद्रह दिन के बाद धीरे धीरे हर रोज आप बेहतर फील करने लगोगे। ये भी नॉर्मल, ये होना चाहिए। अगर आप देखोगे कि एक महीने हो गए, दो महीने हो गए, आप कुछ नॉर्मल फील नहीं कर रहे हो, आप बदतर से बदतर हो रहा है हालत, तो डेफिनेटली फौरन आप अपने सर्जन से कांटेक्ट कीजिए। मगर एग्जैक्टली आफ्टर द सर्जरी आपका हाल बुरा ही रहेगा और मतलब आप निगरानी में रहोगे, आईसीयू में रहोगे, इंटेंस केयर यूनिट पे रहोगे, आप हर वक्त डॉक्टर्स के निगरानी में रहोगे, क्योंकि ये बहुत क्रिटिकल सर्जरी है, हार्ट का है, इसीलिए क्रिटिकल है। सर्जरी तो कॉमन है मगर सर्जरी क्रिटिकल होता है, टाइम कंज्यूमिंग भी है, तो इसीलिए डिसीजन तो आपको लेना है। देखिए, अगर हार्ट बाईपास करना है और बाईपास आप नहीं करते हो तो कुछ सालों में आपका हार्ट अरेस्ट, कार्डियक अरेस्ट तो तय है या फिर कार्डियक फेलियर तय है। तो इसको अगर प्रिवेंट करना है तो बाईपास तो आपको करना ही होगा। अगर एंजियोप्लास्टी से हो जाता है तो अच्छा है, अगर नहीं होता है तो बाईपास। एंजियोप्लास्टी के बारे में अगर डिटेल आपको जानना है तो इस चैनल में वीडियो है डिटेल में, आप लिखिए एंजियोप्लास्टी बाय Shomu's Biology, आपको मिल जाएगा। तो ये bypass surgery का ये एक प्रॉब्लम होता है। और bypass surgery के बाद आपको आपके लाइफस्टाइल में बहुत सारा इंप्रूवमेंट करना है। आप पहले जैसा वैसा हार्ड वर्क जो है आप नहीं कर सकते। आफ्टर टू थ्री मंथ्स इवन जब आप जॉब ज्वाइन करोगे उसके बाद आप लाइट काम करो, अगर कंप्यूटर के सामने लाइट वर्क करते हो तो ठीक है, कोई ऐसा फिजिकल काम अगर करते हो तो वो करने में टाइम लगेगा और वो करने में आपको दिक्कतें होंगी। तो चलिए हम बात करते हैं कि कितने प्रकार का bypass surgery होते हैं, क्या क्या टाइप्स है। देखिए, एक तो सर्जरी जो ट्रेडिशनल क्लासिकल सर्जरी, उसके बारे में मैंने आपको बता दिया कि ये क्लासिकल सर्जरी जो है ये open heart surgery होता है। चेस्ट जो रिब केज है उसको ओपन करके सर्जरी करना होता है, ओपन हार्ट। और इसके अलावा भी सर्जरी होता है, जैसे कि आपका सर्जरी है मिनिमली इन्वेसिव, मिनिमली इन्वेसिव सर्जरी होता है। मिनिमली इन्वेसिव मतलब यहाँ पर आपको हार्ट को open heart surgery नहीं होता है, मतलब चेस्ट रिब केज को ओपन नहीं करना होता है। यहाँ पर instead of opening the chest cage, body के जो लेफ्ट साइड होता है वहां पर कोई इंसिशन, तीन चार ऐसे थोड़े थोड़े छोटे छोटे इंसिशन है, इंसिशन होल बनाकर उसके अंदर से लेप्रोस्कोपिक इंस्ट्रूमेंट के जरिए ये heart surgery किया जाता है। तो ये तो है मिनिमल इन्वेसिव। और उसके साथ साथ दो प्रकार का ये टेक्निक है। एक तो ये On pump CABG. On pump CABG मतलब on pump coronary bypass surgery. On pump मतलब ये टाइप का सर्जरी जो हमने बताया आपको, ये ऑन पंप था। ऑन पंप ये क्लासिकल ओल्ड मेथड है जहां पर हम हार्ट को स्टॉप कर देते हैं और हार्ट लंग मशीन के जरिए ये प्रोसेस कंडक्ट करते हैं। फिर प्रोसेस हो जाने के, सर्जरी हो जाने के बाद फिर से हार्ट को स्टार्ट कर देते हैं। अभी हार्ट तो खुद ब खुद स्टार्ट होना है, अगर खुद से स्टार्ट नहीं होता है तो थोड़ा बहुत इलेक्ट्रिकल इंपल्स दिया जाता है तो हार्ट स्टार्ट हो जाता है, और चाहिए, चाहिए कुछ सिचुएशन पर तो पेसमेकर भी डाला जाता है अंदर। तो ये रहता है ऑन पंप। और होता है off pump CABG, off pump coronary artery, coronary artery bypass grafting. तो ऑफ पंप जो सर्जरी होता है उसके मतलब है यहां पर कोई हार्ट लंग मशीन यूज नहीं होता, मतलब यहां पर हार्ट को स्टॉप नहीं किया जाता है, हार्ट ऐसा बीट करता रहता है और बीट करते हुए हार्ट पर सर्जरी होता है। आप सोचोगे कि ये बहुत डेंजरस है, मगर ये मॉडर्न सर्जरी है। यहाँ पर हम देखते हैं कि मिनिमली इन्वेसिव सर्जरी मतलब मिनिमम इन्वॉल्वमेंट कर कर सर्जरी कैसे किया जाता है। तो यहाँ पर हार्ट बीट होता है, मगर किसी एक जगह पर जहां पर ये प्रॉब्लम है वहां पर हम एक मैकेनिकल डिवाइस से उस जगह का जो मूवमेंट है उसको स्लो कर देते हैं, सिर्फ उस जगह का, फिर सर्जरी करते हैं और हार्ट नॉर्मल सिचुएशन पे आ जाता है। तो ये होता है ऑफ पंप कैबेज और off pump coronary artery bypass grafting. तो ये तीनों प्रकार का सर्जरी के बारे में हमने देखा। किसी भी टाइप का सर्जरी आप कर सकते हो। अभी भी open heart surgery बहुत जगह होता है, और जिस जगह पर मतलब हर वक्त ऐसा पॉसिबल भी नहीं है हर एक के लिए कि ओपन मतलब मिनिमली इन्वेसिव पॉसिबल हो। मिनिमली इन्वेसिव पॉसिबल तभी होगा जब बहुत कम ऐसा एक क्लॉट ऐसा कुछ रहेगा और वो एक्सेसिबल है। अगर वो एक्सेसिबल ना हो कुछ ऐसे लोकेशन पे हार्ट का, या फिर मल्टीपल बाईपास करना है तो अच्छे विजिबिलिटी चाहिए, अच्छे तरीके से काम करना है, तो जाके आपको ओपन हार्ट करना होता है। वो आपके डॉक्टर, आपके हार्ट सर्जन डिसाइड करेंगे कि आपको ओपन हार्ट करना है या फिर मिनिमली इन्वेसिव से आपका काम चल जाएगा। फाइनल कुछ टिप्स, अगर आप ये सर्जरी करना चाहते हो तो definitely you don't need to worry about that. There are qualified surgeons जो हर रोज बहुत सारे open heart surgery कर रहे हैं, वो बहुत ही निगरानी से ये सर्जरी आपका करेगा। तो ऑब्वियसली आप किसी अच्छे जगह से, अच्छे हॉस्पिटल से ये करवाइए। और उसके साथ साथ जो चीज़ ध्यान में रखना कि आफ्टर सर्जरी आपको टाइम देना है। आपको ऐसे सोचना नहीं कि मैं दो ही तीन दिन में एकदम उठकर मैं दौड़ने लगूंगा, ये पॉसिबल नहीं है coronary bypass surgery में। ठीक है, हॉस्पिटल स्टे थोड़ा लॉन्ग है, उसके बाद फिर मैं घर में आने के बाद बहुत प्रॉपर केयर चाहिए, तो आपके फैमिली मेम्बर्स को आपकी मदद में बहुत काम आएंगे इस टाइम पर। अगर फैमिली मेम्बर्स टाइम नहीं दे पा रहे हैं तो डेफिनेटली किसी ऐसे नर्स को आपको हायर करना है जो हर वक्त आपके इस काम में मौजूद रहेंगे, क्योंकि कुछ दिन के लिए आपको ये हेल्प और सपोर्ट की ज़रूरत होगी। ठीक है, तो ये सब डिसाइड करके, और वर्क में भी आप इमीडिएटली ज्वाइन नहीं कर पाओगे तो एक टाइम फ्रेम चाहिए आपको छुट्टी लेकर आना है। मगर याद भी रखिए कोरोनरी बाईपास बहुत कॉमन है आफ्टर 45 इयर्स और even after that, like generally very common है 60 इयर्स लेटर, उससे पहले नहीं होता है। जनरली एंजियोप्लास्टी से काम चल जाता है।
तो इन लोगों में एक एक डर रहता है सारे लोगों में जो कोरोनरी बाईपास करते हैं। ये बोलते हैं कि कोरोनरी बाईपास करने के बाद बॉडी पहले जैसा नहीं रहेगा और उसके बाद भी फिर से ये हो सकता है। आंसर है इसका हाँ, फिर से ब्लॉकेज हो सकता है, मगर वो ब्लॉकेज अगर आपका फैमिली हिस्ट्री से बिलोंग करता है, आपका ब्लड शुगर है, आपका ब्लड कोलेस्ट्रॉल है और वो ठीक से रेगुलेट नहीं हो पाता, तो डेफिनेटली फ्यूचर में भी आपका ये बाईपास होगा। मतलब कोरोनरी आर्टरी में कोई ना कोई क्लॉगेज फ्यूचर में हो सकता है। तो इसके लिए आपका लाइफ लॉन्ग एक मेडिसिन दिया जाएगा ताकि क्लॉट फॉर्म नहीं हो पाए। तो ये एक बात है। और एक बात मैं आपको बता देता हूँ, लाइफ एक्सपेक्टेंसी की अगर बात करें तो कोरोनरी बाईपास के बाद लाइफ एक्सपेक्टेंसी तुरंत तो नहीं घटता। जनरली जो कॉम्प्लिकेशन है वो एक ही महीने के बीच रहता है। अगर एक महीने में कोई बंदा ये कॉम्प्लिकेशंस झेल ले तो एक महीने के बाद life expectancy of a coronary artery patient is equal to a normal person उसी एज का, उससे कोई डिफरेंस और फर्क नहीं पड़ता। हाँ, मगर कोरोनरी आर्टरी की bypass surgery के बाद 10 साल के बाद लाइफ एक्सपेक्टेंसी जो है वो बहुत घट जाता है। ये एक सही बात है। तो अगर कोरोनरी बाईपास आपको हुआ है, आपका एज 65 है, तो आप समझ सकते हो कि 75 तक ही आपका नॉर्मल लिविंग स्पैन और रहेगा। अगर आपका बहुत लो कम एज में हो रहा है 40-45 में, जो कि रेयर है मगर होता है, उसमें भी आपको एक डरने की बात रहता है कि मेरा एज कम है और इस कम एज में हो गया तो मुझे 10 साल 40 से 50 मिलेगा। ऐसा नहीं है, 50 से बस 60 65 भी हो सकता है। तब आपको डिपेंड करेगा आप कैसे खुद को मेंटेन रख रहे हो, कैसे आपको खुद को स्ट्रेस को रेगुलेट करना है, आपकी खाना ठीक से रेगुलेट करना है, कोलेस्ट्रॉल रेगुलेट करना है, ब्लड शुगर रेगुलेट करना है, ये सारी चीज़ को रेगुलेट करना है, राइट। सब कुछ ठीक से रेगुलेट करेंगे तो जाके आप जो है नॉर्मल लाइफ स्पैन को इंक्रीज कर सकते हो। मैंने कह रहा हूं कि 10 साल के बाद आफ्टर कोरोनरी bypass surgery जो लाइफ एक्सपेक्टेंसी है वो 20-30% होता है ना। तो यहाँ पर 20-30% में मतलब 100 में से दो, बीस और 30 जो है वो तो बचेंगे, तो उसमें आप भी आ सकते हो अगर ठीक से आप मेंटेन रखो खुद को तो। और सर्जरी ठीक से और फ्यूचर में कोई फिर से क्लॉटेज वहां पर क्लॉट ना मिले तो ये सब बहुत इंपॉर्टेंट है। और अगर आप हार्ट के पेशेंट हो और हार्ट के पेशेंट नहीं भी हो, अगर 40 प्लस एज है और अगर आप एक मेन हो, आदमी हो, तो डेफिनेटली आप ईयरली एक बार तो ईसीजी करवाई है, बहुत इंपॉर्टेंट है। और जनरली जो टेक्निक्स यूज होते हैं, जो डायग्नोस्टिक पर्पस टेक्निक्स यूज होते हैं कोरोनरी बाईपास को डिटेक्ट करने के लिए, मतलब कोरोनरी आर्टरी के क्लॉटेज डिटेक्ट करने के लिए, एक तो होता है इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम, एक होता है इलेक्ट्रो लाइक ईकेजी होता है, ओके, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफी, और इकोकार्डियोग्राफी होता है। इकोकार्डियोग्राफी से क्या पता चलता है, एक इमेजिंग होता है हार्ट का, और वो हार्ट इमेजिंग बनता है एक साउंड वेव से। तो इकोकार्डियोग्राफी है, और उसके साथ साथ इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम है, उसके साथ साथ एमआरआई है, सब चीज़ से पता चलता है कि हार्ट ठीक से फंक्शन करना है या नहीं। जनरल तौर पर एक ईसीजी कम कम प्राइस में आता है, उसके साथ साथ एक ब्लड टेस्ट से तो पता चलता है कि हार्ट ठीक ठाक काम कर रहा है या नहीं, हार्ट के रिदम ठीक ठाक से चल रहा है या नहीं, वही इंपॉर्टेंट है। अगर ईसीजी में कुछ आए प्रॉब्लम तब जाके देखना पड़ता है ईकेजी करने के लिए, उसके बाद इकोकार्डियोग्राफी करने के लिए, वो सब सेकेंडरी थिंग्स होते हैं, प्राइमरली ये होता है। और सर्जरी से पहले ऑब्वियसली एमआरआई करना पड़ता है। तो ये रहता है ओवरऑल आइडिया। तो याद रखिएगा, अगर आप हार्ट पेशेंट हो, हार्ट रिलेटेड कोई भी कॉम्प्लिकेशन है तो आपके लिए समय बहुत महत्वपूर्ण है। आप टाइम ठीक से मेंटेन कीजिए और कभी भी अगर ऐसा प्रॉब्लम है तो आप तुरंत जाके टाइम आ, मतलब टाइम वेस्ट मत कीजिए, डायरेक्टली एक अच्छे कार्डियोलॉजिस्ट से बात कीजिए और ट्रीटमेंट में बने रहिए। और हार्ट डिजीज़ के एक प्रॉब्लम यही है कि आपको लाइफ लॉन्ग ट्रीटमेंट पे बने रहना है। आप ऐसा नहीं है कि दो तीन दिन के लिए मेडिसिन लिया, ठीक हो गया, छोड़ दिया, नहीं होगा। अगर कोई ऐसे डिजीज़ एसोसिएटेड है तो वो लाइफ लॉन्ग आपके साथ रहेगा और आपको पीस ऑफ माइंड बना लेना है कि या ये मेरे साथ रहेगा, इसको रहकर ही मैं जो जैसे कहा जा रहा है डॉक्टर्स द्वारा वैसे मैं मेंटेन करूंगा खुद को, ताकि ये बाद में जाके कुछ प्रॉब्लम क्रिएट ना करे। तो यही बात होता है हार्ट डिजीज के, ठीक है। तो चलिए चलते हैं इस वीडियो में। होपफुली आपको bypass surgery के बारे में डिटेल्स मालूम हो चुका है। अगर ये वीडियो को अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों और कॉलीग के साथ, और सब्सक्राइब जरूर करें इस चैनल पर ताकि ऐसे वीडियो फ्यूचर में हम और बनाएं आपके लिए। Thank you, bye.